नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, फर्स्ट है without actually performing the long division state whether the following rational numbers will have a terminating decimal expansion और a non terminating repeating decimal expansion. हमें लॉन्ग डिवीजन मेथड यूज नहीं करना और हमें बताना है कि भी ये क्या है, हमारे रेशनल है या इसमें किस टाइप का टर्मिनेटिंग एक्सपेंशन है या नॉन टर्मिनेटिंग एक्सपेंशन है। पहला पॉइंट हम पिक करते हैं यहाँ पे, क्या thirteen by three one two five. तो मैंने आपको क्या बताया थ्योरम के अंदर क्या है, जो हमारा क्यू है अगर उसके जो हमारे प्राइम फैक्टराइजेशन 2 या 5 की पावर में हो तो हम सीधा लिख सकते हैं कि ये क्या है, रेशनल है और किस टाइप का नंबर है, rational number है। तो देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ से इसके प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं, किसके 3 1 2 5 के। तो पहले किस पे जाएगा, ये हमारा 5 पे जाएगा, कितना आ जाएगा 2 6 25, फिर से 5 पे जाएगा, कितना आ जाएगा हमारे पास 125, फिर से 5 पे जाएगा, मेरे पास आ गया 25, फिर से 5 पे गया तो कितना आ गया 5, फिर से 5 पे जाएगा तो क्या आ गया 1। That means यहाँ पे मुझे क्या मिल गया, यहाँ पे क्या लिख सकते हैं हम 1 3 1 2 5 को क्या लिख सकते हैं 5 5 5 5 5, ठीक है। तो क्या हो जाएगा 5 into 5 into 5 into 5 into 5। That means ये क्या हो गया यहाँ पे मेरे पास, यहाँ पे इसे हम लिख सकते हैं 13 अपॉन 5 की पावर कितनी होगी 1 2 3 4 5, 5 की पावर क्या आ गई 5। That means अब ये क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ पे जो क्यू है उसके जो प्राइम फैक्टर्स है वो किसमें है, ओनली 5 में है। तो हम यहाँ से क्या लिखेंगे, सीधा लिखेंगे hence 13 by 3125 must have a terminating decimal expansion. ठीक है, ये बात क्लियर है आपको, मैंने थ्योरम में बताई थी ना, अगर 5 ओनली हो सीधा क्यू के प्राइम फैक्टराइजेशन में तो भी वो क्या होता है, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन होता है। और अगर यहाँ पे 2 का अकेला हो तो भी होता है, और 2 और 5 की पावर में हो तो भी क्या होता है, वो टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन होता है। सेकंड पॉइंट देखिए इसी का, सेकंड पॉइंट है 17 बाय 8। अब आप देखो 8 के तो आपको सीधा पता ही है 8 को हम कैसे लिख सकते हैं, पहले कितने पे गया, 2 पे गया, ये 4 आ गया, फिर से 2 पे गया, ये 2 आ गया, फिर से 2 पे गया, ये क्या आ गया 1 आ गया। That means मैं इसे लिख सकती हूँ 17 अपॉन 2 1 2 3 2 क्यूब हो गया ना। That means ये भी क्या लिखेंगे, हमारा इसमें डिनोमिनेटर क्या है, 8 है, 8 में हमें क्या मिल गया, 8 has 2 as only prime factors. तो हम क्या लिखेंगे, दस 8 has 2 as the only prime factor. ठीक है, तो अकेला 2 हो गया, तो ये क्या लिखेंगे हम यहां से 17 बाई 8 हमारा क्या हो जाएगा, must have a terminating decimal representation या एक्सपेंशन। तो ये भी हमारा कैसा होगा, टर्मिनेटिंग। ठीक है, पता लग गया ये बात। थर्ड पॉइंट देखो इसी का, थर्ड पॉइंट क्या है, sixty four by four fifty five. तो पहले हम इसका प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं। क्या आ जाएगा हमारे पास, सबसे पहले कितने पे जाएगा, 5 पे जाएगा, तो ये आ गया मेरे पास 91। अब देखते हैं किसके टेबल पे जाएगा, 7 के टेबल पे जाएगा, और ये कितना आता है मेरे पास 13, और ये 13 किस पे जाएगा, 1। तो यहाँ पे क्या आ गया, six four upon five into seven into thirteen. अब देखो सोचने वाली बात है, यहाँ पे मैंने क्या बताया था थ्योरम के अंदर, या तो 5 अकेला हो या 2 अकेला हो या दोनों हो, उनके अलावा अगर और कुछ भी आ जाता है तो वो हमारा एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग नहीं रहता, वो हमारा क्या हो जाता है, ये हो जाता है हमारा नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग। तो यहाँ पे हम लैंग्वेज क्या लिखेंगे कि clearly 455 equals has prime factors other than 2 and 5। तो यहां से 2 और 5 के अलावा आ रहे हैं ना 7 एंड 13, तो यहां से हम क्या लिख देंगे, so it will not have a terminating decimal expansion. ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। ये कहता है कि अगर यहाँ पे 2 और 5 के अलावा और कुछ भी आ गया, या तो अकेला 5 हो या अकेला 2 और या दोनों हो, इन दोनों के अलावा अगर और कुछ भी आ जाता है तो वो कैसा होता है हमारा नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग, या आप क्या लिख सकते हो कि it will not have a terminating expansion. Fourth point देखिए, नेक्स्ट क्या है, 15 बाय 1600 है। तो सबसे पहले मैंने इसके क्या कर लिया, प्राइम फैक्टराइजेशन कर लिया, यानी कि हम इसे क्या लिख सकते हैं, 15 बाय कितना आ गया, 2 1 2 3 4 5 6, 2 की पावर 6 लिख लिया मैंने, इंटू 5 क्या है हमारा स्क्वायर है। अब देखो 15 और 5 में क्या आ रहा है, कॉमन आ रहा है ना 5, तो हम इसे कैंसिल आउट कर देते हैं, तो ये कितना आ जाएगा, 3 आ जाएगा, 5 के एक 5 यहाँ पे कैंसिल हो गया, 2 पावर 6 इंटू क्या आ जाएगा, 5 की पावर 1। तो आप खुद देख के बताओ, 2 की पावर आ गई, 5 की पावर आ गई, और 2 और 5 जब हमारे पास हो तो वो कैसा होता है हमारा टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन होता है। तो आप सीधा लिखोगे यहाँ पे कि 15 by 1600 must have a terminating decimal representation या एक्सपेंशन हो जाएगा। फिफ्थ पॉइंट देखिए इसी का, 29 बाय 343। तो हम सबसे पहले इसके प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं। ये कितने पे जाएगा, ये जाएगा 7 पे, तो कितना आ गया मेरे पास 49, फिर से जाएगा 7 पे, कितना आ गया 7, 7 पे जाएगा कितना आ गया 1, यानी कि इसके प्राइम फैक्टराइजेशन क्या हो जाएंगे 7 into seven into seven, that means 29 by क्या आ जाएगा 7 क्यूब। अब आप खुद देखो ना तो 2 है ना 5 है या दोनों है, तो 7 है, that means ये क्या हो जाएगा, हम क्या लिखेंगे clearly 343 have prime factors other than 2 and 5। Language पहले मैं आपको बता चुकी हूँ। फिर हम क्या लिखेंगे, so it will not have terminating decimal representation, या आप क्या लिखोगे कि ये कैसा है, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग हो जाएगा। ठीक है, लैंग्वेज क्या हो जाएगी हमारी clearly 343 has prime factors other than 2 and 5। तो देखो 2 और 5 से अदर है ना, 7 7 7 आ गया, इसका मतलब हम क्या लिखेंगे, so it will, it will not have terminating decimal expansion, या कह सकते हैं it will have non terminating repeating decimal expansion. Next type के क्वेश्चंस देखिए इसके पार्ट्स। नेक्स्ट है हमारा सिक्स पार्ट क्या है, 23 बाय क्या दे रखा है, 23 by 2 cube and 5 square. तो क्या बताना है हमारा, ये टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग। मैं सीधा यहाँ पे लिखूंगी कि ये कैसा एक्सपेंशन है, टर्मिनेटिंग एक्सपेंशन है, डेसिमल एक्सपेंशन है। कैसे पता लगा, क्योंकि 2 और 5 की पावर में है। यही बात था ना, डिनोमिनेटर अगर उसके प्राइम फैक्टराइजेशन 2 और 5 हो तो सीधा क्या होता है वो टर्मिनेटिंग। नेक्स्ट पॉइंट देखो क्या है, 129 upon 2 square 5 power 7 and 7.5। तो मैं सीधा क्या लिखूंगी, ये कैसा है, नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग और क्या है, रिपीटिंग डेसिमल एक्सपेंशन है यहाँ पे। तो ये कैसे पता लगा हमें, क्यों, क्योंकि यहाँ पे देखो 7 एक्स्ट्रा आ रहा है। मैंने क्या बताया था, या तो ओनली 2 हो या ओनली 5 हो या दोनों हो, उनके अलावा अगर एक्स्ट्रा कुछ भी आ गया तो आप डायरेक्ट क्या लिखोगे कि non terminating repeating decimal expansion है। नेक्स्ट देखो इसी का पार्ट। नेक्स्ट है हमारे पास six by fifteen, six by fifteen. अब 15 को हम कैसे लिख सकते हैं, 3 इंटू फाइव। तो आप खुद देख के बताओ टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग है। सीधा आप क्या लिखोगे, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल। क्यों, क्योंकि 3 आ गया एक्स्ट्रा और 3 मुझे यहां नहीं चाहिए था, तो क्या हो जाएगा, non terminating, non terminating repeating decimal expansion है मेरे पास ये, ठीक है। क्यों, क्योंकि आप रीजन में क्या बताओगे, यहाँ पे 3 क्या आ जाएगा, इसके प्राइम फैक्टर्स में 3 आ गया, ये क्या है, अदर देन 2 एंड 5 है, that means non terminating repeating expansion हो गया। नेक्स्ट देखो 35 बाय क्या आ जाएगा हमारे पास 50। आप 50 के प्राइम फैक्टराइजेशन करोगे तो क्या आ जाएगा, 35 बाय 2 इंटू क्या, पहले 2 पे जाएगा 25 हो जाएगा, 5 इंटू 5। आप इसे कैंसिल कर सकते हो क्योंकि पी बाई क्यू फॉर्म कैसे लेके आने होते हैं, हमें को प्राइम लेके आने होते हैं, कुछ भी उनमें कॉमन ना हो। तो ये कितने पे चला जाएगा, एक 5 पे चला जाएगा, कितना आ जाएगा 7, तो ये आ जाएगा 7 अपॉन 2 इंटू 5। फिर भी 2 और 5 ही रहा, तो 2 और 5 है तो हम इसे क्या लिखेंगे, ये कैसा होगा हमारा, टर्मिनेटिंग होगा, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन होगा यहाँ पे, ठीक है। लास्ट पॉइंट देखिए इसी का, लास्ट है 77 बाय 210। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे 210 के क्या करके देख लेते हैं, प्राइम फैक्टराइजेशन करके देख लेते हैं। पहले कितने पे गया, 2 पे गया, 105 आ गया। अब जाएगा 3 पे, कितना आ गया 35, 35 कितने पे जाता है 5 पे, कितना आ गया 7 और 7 जाता है 1 पे। तो मैं क्या लिखूंगी, 77 अपॉन 2 3 5 7। तो आप खुद देख के बताओ क्या ये टर्मिनेटिंग होगा? नहीं होगा, क्योंकि 3 आ गया, 7 आ गया। तो आप क्या लिखोगे clearly, 210 has prime factors other than 2 and 5। So this is क्या हो जाएगा हमारा नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग और क्या हो जाएगा रिपीटिंग डेसिमल एक्सपेंशन। क्लियर हुई ये बात? तो यहाँ से अब आपको क्या पता लगा नई बात, यहाँ से ये बात पता लगी कि अगर अपॉन में कुछ भी हो, क्या हो, अगर प्राइम फैक्टराइजेशन में 2 और 5 हो या 5 अकेला हो, 2 अकेला हो, तो हमें सीधा पता लगता है कि हमारा एक्सपेंशन कैसा होगा, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन होगा। अगर 2 5 के अलावा कुछ होगा तो वो कैसा होगा, non terminating repeating decimal expansion होगा। ये तो क्या हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको second and third and fourth question करवाऊंगी, सेकंड एंड थर्ड क्वेश्चन करवाऊंगी, सॉरी। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।